तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं सैमसंग मोबाइल में जिसमें वन you आई होता है, उस मोबाइल में अगर आप कैमरे से कोई भी वीडियो को Slow Motion में शूट करते हैं तो उसके बाद उस वीडियो को एडिट कैसे करते हैं, कैसे आप उसमें जो Slow Motion की स्पीड को तेज़ कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, या बीच में Slow Motion लगा सकते हैं, बीच में फास्ट कर सकते हैं, फिर Slow Motion लगा सकते हैं, तो कैसे उस Slow Motion वीडियो को एडिट करते हैं तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। कैसे म्यूज़िक को ऐड करेंगे, कैसे म्यूज़िक उसमें से हटाएंगे, तो सारी चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ दोस्तों। लेटेस्ट अपडेट आया है Slow Motion Editor का, तो उसके बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
आपको सैमसंग मोबाइल में Slow Motion वीडियो को एडिट करने के लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा दोस्तों, पहले तो अब मैं आपको बता देता हूँ कैसे इसमें क्रिएट करते हैं। क्रिएट करने के लिए दोस्तों आपको जाना है अपने मोबाइल के कैमरे पे। कैमरे पे जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है मोर वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप मोर वाले ऑप्शन को यहाँ पर दिख रहा है नीचे की तरफ Slow Motion का ऑप्शन, जैसे ही आप इस पर क्लिक क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर वीडियो कर लेना है शूट। जैसे ही आपको Slow Motion वीडियो बनाना है। वीडियो बनाने के बाद दोस्तों मैंने वीडियो पहले ही शूट कर रखी है तो मैं आपको ऑलरेडी एडिट करके बताने वाला हूँ। तो चलते हैं दोस्तों आगे। अब उसको उसके बाद करना क्या होगा, वीडियो को शूट करने के बाद आपको जाना है अपने मोबाइल की गैलरी में। गैलरी में जाने के बाद आपको जाना है उस वीडियो पे जिसको आपको एडिट करना है। तो पहले दोस्तों एक मैंने एडिट करी हुई वीडियो आपको बता देता हूँ। ये मेरी एडिट करी हुई वीडियो देखिए, पहले फास्ट हुई है, अब ये स्लो हो चुकी है, और अब देखिएगा कुछ टाइम कुछ देर के लिए फिर फास्ट होगी। अब देखिएगा अब फिर फास्ट हो चुकी है और ये फिर स्लो हो गई है। तो आप देख रहे हैं इसमें दो बार मैंने Slow Motion लगाया और फास्ट और स्लो का। तो उसको एडिट करने के लिए मैं आपको एक दूसरी वीडियो में ले जाता हूँ। दो-, दोस्तों ये मेरी वीडियो है। ये बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप वीडियो को क्रिएट करेंगे, कैम अगर बाय डिफ़ॉल्ट आप वीडियो को शूट करेंगे कैमरे Slow Motion से तो ऐसी एडिट होती है बाय डिफ़ॉल्ट। आपको उसको एडिट को एडजस्ट करना पड़ता है, वीडियो को Slow Motion को एडजस्ट करना पड़ता है। इसके लिए आपको जाना है, यहाँ थ्री एडिट्स का ऑप्शन मिल रहा है, आप एडिट पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर एडिट का ऑप्शन क्लिक करते ही आपको ऐसा यहाँ पर ऑप्शन मिलने वाला है। यहाँ पर दोस्तों होगा कि अगर मान लीजिए अगर आपका ऐप अपडेटेड नहीं है तो आपको यहाँ पर अपडेट करने को बोल देगा Slow Motion Editor. अगर अपडेट आ रहा है तो आप अपडेट कर लीजिए, अगर नहीं आ रहा तो मैं आगे आपको बता दूंगा कैसे आपको उसको अपडेट करना है। तो दोस्तों बाय डिफ़ॉल्ट कभी कभार ये एक ही लगा होता है, जैसे ये दो बार लगे हुए हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पर ये दो बार Slow Motion इसमें लगे हुए हैं और कभी कभार किसी में एक ही लगा होता है। तो मैं आपको दोनों बताऊंगा, ये दो मैंने इसमें लगाए हुए हैं तो एक नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा दो कैसे लगाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले आपको यहाँ से लेआउट मिल रहा है। यहाँ पर यहाँ पर आपको करना क्या है, जैसे पहले वीडियो को कट कर लेना है, जहाँ से आपको वीडियो को लेना है वहाँ से एडजस्ट कर लीजिए। ये मैंने यहाँ से एडजस्ट कर लिया और पीछे से भी यहाँ से एडजस्ट कर लिया कहाँ तक का मुझे लेना है। तो ये तो हो गया एडजस्टमेंट। और स्लोमो मुझे कहाँ से कहाँ तक लेना है, मुझे स्लोमो यहाँ से लेना है, यहाँ तक का लेना है और बीच में फास्ट करना है, फिर स्लोमो होना है। कैसे देखिए मैंने यहाँ प्ले करा, आप देखेंगे यहाँ पर वीडियो प्ले हो रही है, ये स्लोमो में प्ले हो रही है।
तो ये मेरे को स्लो में नहीं चाहिए, ये मुझे चाहिए फास्ट में। ये मैंने यहाँ से कर लिया इसको एडजस्ट, चलते हुए मुझे स्लो चाहिए। उसके बाद फिर ये मैंने यहाँ से जहाँ तक आप देख रहे हैं, जहाँ तक ये थ्री डॉट लाइनें बनी रहेंगी वहाँ तक स्लो रहेगा, और जहाँ बिल्कुल प्लेन लाइन है मतलब वहाँ पर फास्ट वीडियो चलेगी। अब देखिए आप इसको चला के देखते हैं, ये यहाँ से अपन ने इसको प्ले करा तो ये देख रहे हैं पूरी तरह से फास्ट आ रही है, और अब ये स्लो हो गई है वीडियो। यहाँ पर जैसी स्लो होगी अब ये देखिएगा फिर फास्ट हो जाएगी। अब ये फास्ट हो गई है, ये फिर स्लो हो गई है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आप इसकी स्पीड भी तेज़ कर सकते हैं या स्लो ज़्यादा स्लो भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको थोड़ा यहाँ पर मैं इसको करता हूँ चलने वाली जगह पे तो ज़्यादा समझ में आएगा। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ स्पीड दिख रही है वन फोर, या मैं वन एट कर दूँगा तो और ज़्यादा स्लो हो जाएगी। अब देखिए कैसे, अब मैं इसको प्ले करके बता देता हूँ आपको। इसको थोड़ा चलने वाली जगह पे ले जाऊँ तो आपको सही समझ में आएगा। ये देखिए कुछ ज़्यादा ही स्लो हो गई, आप देख सकते हैं वन पॉइंट एट में। अब ये फास्ट हो गई, ये फिर स्लो हो गई। यहाँ पर वन पॉइंट फोर लगा हुआ है इसलिए आप देख रहे हैं यहाँ पर फिर भी तेज़ है, पहले वाले से तेज़ है। तो यहाँ पर आप स्पीड एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आएंगे, यहाँ क्लिक करेंगे तो वन पॉइंट एट, वन पॉइंट टू थोड़ी फास्ट हो जाएगी। वन पॉइंट टू पे चला के दिखा देते हैं आपको। ये मैंने वन पॉइंट टू पे लगाया और आप देखिएगा ये वन पॉइंट टू पे चल रही है और ये वन पॉइंट एट पे चल रही है। तो आप यहाँ से उसको एडिट कर सकते हैं, उसकी स्पीड को आप देख रहे हैं यहाँ से एडिट हो जाएगी इसकी स्पीड को। तो आपने ये पूरी वीडियो को क्रिएट कर लेना है। एक बार याद करिएगा, अगर आपने एक बार वीडियो को एडिट करके सेव कर दिया तो दोबारा आप उसमें एडजस्ट नहीं कर पाएंगे स्लोमो को। तो एक ही बार में ही आपको एडिट करना है पूरी वीडियो को, ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो जैसी आपको लगे वैसी एडजस्ट कर लीजिए, जहाँ से क्रॉप करना है वहाँ से क्रॉप कर लीजिए। अब मैंने यहाँ से पूरी क्रॉप कर दी यहाँ तक, बस यहाँ से वीडियो चलेगी मेरी। यहाँ से फास्ट है, पहले स्लो आएगी, अब देख रहे हैं। अब मैं इसको यहाँ से वन पॉइंट एट से वन पॉइंट फोर ही कर दूँ, ज़्यादा स्लो नहीं चाहिए मुझे। अब ये देखिएगा ये वीडियो चालू हो चुकी है, फिर फास्ट, फिर ये ऑटोमेटिक स्लो हो गई है। देन यहाँ पर वन पॉइंट टू लगा हुआ है तो वन पॉइंट फोर कर देते हैं। ये हो गया यहाँ से पूरी तरह से कन्फ्रेंस। अगर आपको यहाँ से रोटेट करना है तो रोटेट भी कर सकते हैं, वीडियो को रोटेट करने का ऑप्शन दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिया है ये जो ये ऑप्शन दिख रहा है ये स्क्रीनशॉट लेने के लिए, जहाँ पर आपको किसी चीज़ का स्क्रीनशॉट लेना है या कैप्चर करना है उस वीडियो में किसी पार्ट को, तो वहाँ से आप कैप्चर कर सकते हैं। नीचे की तरफ आएंगे, ये कट वाले ऑप्शन पे अपन कट एडजस्ट कर रहे हैं। यहाँ पर आएंगे साउंड का ऑप्शन, अगर आप वीडियो में कोई साउंड देना चाहते हैं, जैसे वीडियो साउंड दिख रहा है, अगर आपको वो नहीं चाहिए तो आप यहाँ से म्यूट नन कर देंगे, तो कोई भी वीडियो पे साउंड नहीं आएगा। और अगर आप यहाँ बैकग्राउंड म्यूज़िक पे जाएंगे तो यहाँ से म्यूज़िक को डाल सकते हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे बैकग्राउंड म्यूज़िक पे तो बाय डिफ़ॉल्ट इतने सारे यहाँ पर म्यूज़िक्स मिल जाएंगे जो कि सैमसंग की तरफ से दिए गए हैं। हैप्पी, इतने सारे मोड दिए गए हैं, आप जो सा भी आपको चाहिए यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैं एक भी प्ले करके नहीं बताऊंगा कि विदाउट कॉपीराइट के इशू के चक्कर में। और उसके बाद अगर एडिशनल आपको कोई डालना है तो आप यहाँ प्लस में जाके, यहाँ प्लस में जाके जहाँ से भी आपके पास कोई गाना रखा है या एल्बम में है या आर्टिस्ट फोल्डर में है तो वहाँ से उठा के डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं रहेगा और वैसे ही एडजस्ट हो जाएगा जैसा आप चाहते हैं। तो बहुत ही शानदार एडिट हो जाएगा। मुझे बहुत प्यारा एडिट लगा। अपडेट होने के बाद आपको करना क्या है, बस आपने वीडियो को यहाँ पर क्रिएट कर लिया। क्रिएट करने के बाद आपको देख रहे हैं सब कुछ चीज़ें एडजस्ट हो गई, कट, और आपने जहाँ जहाँ लगाना था सब लगा लिया। उसके बाद आपको कर लेना है उसको यहाँ से सेव। सेव के साथ आप शेयर भी कर सकते हैं। आप शेयर पे जाएंगे तो डायरेक्ट आप शेयर करना चाहें तो शेयर भी कर देंगे, मतलब शेयर करेंगे तो आप इसमें एडिट कर सकते हैं बाद में। तो अगर आप शेयर करेंगे तो आप इसमें एडिट कर सकते हैं और अगर सेव करेंगे तो उसमें एडिट नहीं कर सकते। तो ये ध्यान रखिएगा। जैसे मैंने शेयर पे क्लिक करा तो ये यहाँ पर कहीं अपडेट हो गई होगी, देखिएगा ये वीडियो, तो ये वाली वीडियो मेरी क्रिएट हो गई, ये वाली एडिट वाली है, आप यहाँ पर एडिट कर पाएंगे। अगर शेयर पे क्लिक कर देंगे तो दोबारा उस वीडियो पे एडिट कर पाएंगे, और अगर आप सेव पे क्लिक करेंगे तो उस पर दोबारा एडिट नहीं कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा। देखिए दोस्तों ये वीडियो मेरी प्ले हो गई है। अब मैं प्ले कर रहा हूँ तो नॉर्मली मेरी वीडियो आप देख रहे हैं पहले स्लो है, ये फिर फास्ट हुई, फिर स्लो हुई। तो ये बहुत ही शानदार एडिटर है। तो इसको अपडेट करने
में जाना है आपको यहाँ पर गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च मारना है। अगर आपके पास अपडेट वहाँ पर नहीं मिल रहा है Slow Motion Editor में तो आपको गैलेक्सी स्टोर में जाके, जो कि मैंने पहले बताया था, आपको यहाँ जाना है स्लो, यहाँ पर लिखना है आपको Slow Motion Editor लिख के आपको यहाँ पर सर्च मार लेना है। तो यहाँ पर जो ऊपर आएगा आपको उस पर क्लिक नहीं करना है, आपको यहाँ पर लिखना है Slow Motion Editor, यहाँ पर लिख के सर्च मारना है। सर्च मारेंगे तो आपको नीचे की तरफ यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है अदर सिमिलर ऐप में Slow Motion Editor, आप देख रहे हैं येलो कलर का यहाँ पर आइकन है, आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर ये ऑटोमेटिक अपडेटेड दिखा रहा है, मतलब लेटेस्ट अपडेटेड है। अगर आपके पास रिक्वायरमेंट होगी तो आपको उसको कर लेना है अपडेट। अपडेट करने के बाद देखेंगे क्योंकि लेटेस्ट अपडेटेड दिसंबर का, तो ही आपको ये नए फीचर्स मिलने वाले हैं। तो thank you दोस्तों।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करना ना भूलें, और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।